प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूसरे कार्यकाल का पहला साल पूरा होने पर भाजपा पार्टी देश के हर हिस्से में वर्चुअल रैली आयोजित कर रही है। कोरोना महामारी के दौरान वर्चुअल रैली डिजिटल इंडिया के तहत एक नए विकल्प का आगमन है। इसके माध्यम से देश भर में राजनीतिक दल या कोई संस्था या अन्य अपने कार्यकर्ताओं व कारीगरों को संबोधित कर सकते हैं। इस विकल्प की शुरुआत देश में सत्ताधारी पार्टी भाजपा ने 13 जून को राजस्थान में आयोजित की। इसके बाद हरियाणा में भी इस रैली को भाजपा द्वारा सफल बनाया गया। देश के कई राज्यों में इसे आयोजित किया गया। आगामी 27 जून को पंजाब और 28 जून को भाजपा चंडीगढ़ में वर्चुअल रैली का आयोजन करने जा रही है। चंडीगढ़ भाजपा दावा कर रही है कि इस रैली को कुछ हटकर आयोजित किया जाएगा, जिसमें लाखों लोगों को जोड़ा जाएगा। भाजपा द्वारा इस वर्चुअल रैली के विकल्प में खास बात यह देखने को मिली कि इसमें आईटी सेक्टर के नए नौजवानों को भी अपने पेशे में खुद को संबोधित करने का अवसर मिल रहा है। इस संदर्भ में भाजपा सचिव तेजिंदर सिंह तराह व चंडीगढ़ युवा आईटी सेल के मोहिंदर निराला ने अर्थ प्रकाश से विशेष बातचीत की। चलिए दिखाते हैं बातचीत की कुछ खास अंश।
Arth Parkash ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸੱਜਣਾ ਦਾ ਮੇਰਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਤਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਂ, ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਸਚਿਵ ਭਾਜਪਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਹਾਂ ਇਸ ਕਰੋਨਾ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵੀਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਤਹਿਤ ਵਰਚੁਅਲ ਰੈਲੀ ਲੈ ਕੇ, ਜਿਹੜੀ ਭਾਜਪਾ ਵੱਲੋਂ, ਭਾਜਪਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵੱਲੋਂ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ 28 ਜੂਨ ਸ਼ਾਮ 5 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 6 ਵਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਤੇ ਨਿਰਾਲਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਆਈਟੀ ਹੈੱਡ ਹੈਗੇ ਆ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਆਈਟੀ ਹੈੱਡ ਹੈਗੇ ਆ bjp ਸਟੇਟ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਵਾ।
देखिए, जैसे कि हमारे प्रदेश सचिव तेजिंदर सिंह सरां आपको बता रहे थे, ये एक ऐतिहासिक पल है जिसकी गवाह पूरा चंडीगढ़ शहर बनेगा। ऐतिहासिक मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पहले जितनी भी रैलियाँ होती थी वो सारे अलग अलग जगह पे बहुत सारा ताम झाम करना पड़ता था, लोगों को बुलाना पड़ता था, इकट्ठा एक जगह गैदरिंग करनी पड़ती थी। कोरोना महामारी के बाद जो है पूरे का पूरा सिनेरियो चेंज हुआ है। सारी प्रिकॉशंस को रखते हुए भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी ने ये सुनिश्चित किया कि हम इस कोरोना महामारी में जनता तक पहुंचेंगे और जन जनसंवाद रैलियों का जो है वो एक पूरा खाका तैयार किया गया। और आज हम मैं आपको बता बताना चाह रहा हूँ कि 31 बड़ी महारैलियाँ जिस तरह से चंडीगढ़ में हो रही हैं, पूरे देश भर में हो चुकी हैं और भी हो रही हैं, जिसमें सात करोड़ से ज़्यादा लोगों तक जो है वो भारतीय जनता पार्टी जो है वो पहुँचने में कामयाब रही है। घर घर तक हम पहुँच बना रहे हैं।
और इसका जो मेन मकसद है वो ये है कि हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने दूसरे कार्यकाल में पहले ही साल में जो ऐतिहासिक फैसले लिए, चाहे धारा 370 का हटना हो, चाहे ट्रिपल तलाक का मुद्दा हो, ऐसे तमाम और फैसले जो हैं वो जो सोचा भी नहीं जा सकता सत्तर साल में कि कभी हट सकते हैं या कभी ऐसे फैसले फैसले लागू हो सकते हैं। ऐसी तमाम नीतियों को लेके जो है हमारे बीच में हमारे कैबिनेट मिनिस्टर श्री रविशंकर प्रसाद जी, जो कानून मंत्री हैं और साथ में सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं हमारे केंद्र में, वो हम सबको संबोधित करेंगे। जैसे कि आपको पता है चंडीगढ़ में हाई कोर्ट है और पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट है, यहाँ पे एडवोकेट्स का बहुत बड़ा तबका रहता है। तो यहाँ पे उनका आना ही अपने आप में, उनका संबोधन जो है मेरे को लगता है कि एक बहुत बड़ा आ, कामयाबी और बहुत अच्छी हमारे पास जो है इसकी सक्सेस रहेगी। और जो लाइव का ऑप्शंस हैं वो हमारे पास सिस्को वेबएक्स के थ्रू जो हैं हमारे कार्यकर्ता बहुत से लोगों तक घर घर पहुंच रहे हैं, उनको हम एक लिंक शेयर कर रहे हैं। सिस्को वेबएक्स ऐप जो है, जिस तरह से हम आजकल अलग अलग जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप हैं वो प्रचलित हो रही हैं, उनमें से टॉप में से एक सिस्को वेबएक्स ऐप है जिसका हम यूटिलाइज करेंगे और वो लिंक जो है हमारे कार्यकर्ता अलग अलग जगह पे डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। आप जो भी श्रोता आज अर्थ प्रकाश के माध्यम से मुझे सुन रहे हैं, वो हमारे किसी भी कार्यकर्ता या हमारे वहाँ पे मंडल अध्यक्ष हैं, जिला अध्यक्ष हैं, जो भी आपके परिचित में हैं, आप उनसे संपर्क करके ये लिंक ले सकते हैं। आप घर बैठे आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में वेबएक्स डाउनलोड करनी है और वो लिंक पे क्लिक करते ही आप सीधा रैली में ज्वाइन कर जाओगे। आप पूरे के पूरे उसमें हमारे जो मंत्री हैं अपनी बात रखेंगे, आपको सुनेंगे। अगर किसी के पास जो है सिस्को वेबएक्स ऐप का लिंक नहीं पहुंच पाता है किसी वजह से, तो उनके पास जो है वो हमारा फेसबुक bjp फॉर चंडीगढ़ करके हमारा फेसबुक पेज है, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी का पेज है, इसी तरह से तमाम और हमारे कार्यकर्ताओं के फेसबुक पेजेस पे लाइव होगा। तो आप वहाँ पे फेसबुक पे जाके सर्च करेंगे तो वहाँ से भी इस रैली का सीधे जुड़ सकते हैं। मित्रों, मेरा आप सभी से यही कहना है कि जैसे जैसे माहौल बदल रहा है हमें आदत डालनी पड़ेगी। हम जिस तरह से हमने लगभग तीस के आसपास जो है वर्चुअल रैली जो है वो अलग अलग सेक्टरों मंडलों में जो है वो चंडीगढ़ में अभी तक की हैं, उन तक पहुंचे हैं, उनसे उनकी समस्याएं भी सुनी हैं। तो आने वाला समय भी इसी चीज़ का है कि हम घर से ना निकलें, बड़ी गैदरिंग ना करें और इसको सक्सेस बनाने के लिए जो है वो आप अपने घर में, अपने ऑफिस में, जहाँ पे भी हैं, आप तुरंत हमारे साथ वहाँ पे उसके साथ कनेक्ट हो सकते हैं। धन्यवाद। ਤਜਿੰਦਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ?
ਬਸ ਬਿਲਕੁਲ ਮੇਰਾ ਇਹੋ ਹੀ ਸਭ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਰੈਲੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣੋ, ਇਸ ਰੈਲੀ ਨੂੰ ਸੁਣੋ, ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਇਸ ਰੈਲੀ ਦੇ ਰੈਲੀ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸੁਣੋ ਅਤੇ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦਾ ਹਾਲਾਤ ਅਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਫੈਸਲੇ ਲਏ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਬੜੇ ਫੈਸਲੇ, ਕਮ ਹੁਏ ਫਾਸਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ
ਤਜਿੰਦਰ ਜੀ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਡੇਟ ਔਰ ਟਾਈਮ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਮਿਸ ਨਾ ਕਰ ਪਾਏ।
ਹਾਂ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ। ਅਠਾਈ ਜੂਨ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਵੀਹ ਸ਼ਾਮ ਪੰਜ ਵਜੇ ਇਹ वर्चुअल रैली ਦਾ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ ਵਾ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ, ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਹੋਵਾਂਗੇ।
बाकी सारे चंडीगढ़ की जितनी भी जनता है वो सारी बधाई की पात्र है।
ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ।
जिस तरह से लॉकडाउन में सभी ने नियमों का पालन किया है और जिस तरह से प्रशासन ने, भाजपा ने अलग अलग जो रिलीफ वर्क चलाए हैं, चाहे आ, हमारा तीस लाख से ज़्यादा फूड पैकेट्स हमने बावन रसोइयों के थ्रू जनता को जो हमारे लेबर उसमें थे या ज़रूरतमंद लोग थे उन तक पहुंचाए, चाहे हम पाँच लाख मास्क जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं पूरे चंडीगढ़ में, जो ज़रूरतमंद मास्क अफोर्ड नहीं कर सकते, ताकि वो अपने पास जब भी बाहर काम से निकलें तो उनके पास मास्क हो। इसी तरीके से हम अलग अलग जो एक्टिविटी कुछ और ऑर्गेनाइजेशन इस माध्यम से मैं जितने भी ऑर्गेनाइजेशन सोशल वेलफेयर और एनजीओज इस काम में लगे रहे, मैं उनका एक अपॉर्चुनिटी में उन सभी का जो है वो तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ चंडीगढ़ भाजपा की तरफ से, और सारे कार्यकर्ताओं जो हमारे भाई इस टाइम पे भी लगे हुए हैं, मैं उनको दिल से नमन करता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।